Bhojpuri superstar Khesari Lal Yadav की पत्नी चंदा यादव आए दिन सुर्खियों में बनी रहती हैं। हाँ, चंदा यादव मीडिया से कोसों दूर रहे, लेकिन मीडिया उनके पल पल की खबर रखना चाहती है। तभी तो चंदा यादव जैसे ही खेसारी लाल यादव की फिल्मी सेट पर पहुंची, मीडिया को खबर लग गई और उनकी जो तस्वीरें हैं मीडिया में वायरल होने लगी। आपको बता दें कि इन दिनों सभी जानते हैं कि खेसारी बनारस में उनकी फिल्म अंदाज की शूटिंग कर रहे हैं और उसी शूटिंग स्पॉट पर खेसारी की पत्नी चंदा यादव और बेटे ऋषभ को देखा गया। यहाँ आपको हम ये बता दें कि जैसे ही पवन और खेसारी का विवाद तूल पकड़ा और समर सिंह द्वारा डेढ़ सौ आदमी भेजे गए थे खेसारी के शूटिंग को बिगाड़ने के लिए, जैसे ही ये खबर चंदा यादव को मिली, चंदा यादव ने फ्लाइट पकड़ी मुंबई से और बनारस आ और पति की चिंता उन्हें थी, इस वजह से वो बनारस आई और वहाँ पर ये बात मीडिया में लीक हो गई कि चंदा यादव अगर इस तरह आई हैं तो इसका मतलब कुछ है, क्योंकि इससे पहले भी खेसारी लाल यादव के कई विवाद हुए, तब तो चंदा यादव वहाँ नहीं पहुँची, अचानक वो अंदाज फिल्म के सेट पर ही क्यों आ गई। आपको बता दें पवन और खेसारी दो बहुत बड़े नाम हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में और विवाद होता है तो बड़े पैमाने पर होता है। इससे पहले खेसारी के जितने विवाद हुए थे वो इतने बड़े विवाद नहीं थे कि चंदा यादव वहां पहुंच जाएं। अब ऐसे में बात निकल आई है कि चंदा यादव खेसारी के साथ एक गाना लेकर आ रही हैं, खेसारी के साथ एक गाने में काम कर रही हैं, इस वजह से चंदा यादव वहां पहुंची हैं। तो ये सरासर कोरी अफवाह है। चंदा यादव सिर्फ अपने पति के कारण वहां पहुंची क्योंकि उन्हें खेसारी की चिंता हो रही थी। उस वक्त खेसारी अकेले थे। हाँ, ये बात और है कि खेसारी के साथ उस वक्त मैनेजर थे, उस फिल्म की पूरी कास्ट एंड क्रू थी, लेकिन फिर भी एक पत्नी की चिंता अलग तरह की होती है, इसलिए वो खेसारी लाल यादव से मिलने पहुंची थी। ऐसे में मीडिया में खबर चल गई कि चंदा यादव फिल्मों में काम करने जा रही हैं, खेसारी के साथ गाना लेकर आ रही हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है और अगर ऐसा होता तो हमारा चैनल आपको सबसे पहले इसकी इन्फॉर्मेशन देता। क्या कहेंगे आप? हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।